नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस यह चैनल पर तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी आशा करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे स्वस्थ होंगे और अपने अपने जीवन में बहुत ही ज्यादा दोस्तों कुशल मंगल होंगे तो आज की इस वीडियो में बता दे कि प्यार में सिर्फ एक काम कर देना पागल हो जाएं और इस मंत्र को दोस्तों पढ़ लो आप सभी का जीवन ही बदल जाएगा जी हां आपने बिल्कुल दोस्तों सही सुने हो और जो भी हम आपको बताएंगे वह दोस्तों 100% सत्य ही वीडियो आपकी यह राशी दोस्तों पूरा जीवन ही बदल जाएगा तो दोस्तों आपके लिए बता दे कि प्यार में पागल इंसान तभी बनता है जब दूसरों इंसान का दिल में बिठा लेते हैं दूसरे इंसान को बहुत ज्यादा पसंद कर लेते हैं जी हां दोस्तो और आपको आज हम बताने वाले हैं, सुनाने वाले हैं, जो कि दोस्तों कैसे आप सभी का जीवन पूरी तरह से बदलने वाले हैं, कैसे आप सभी का भाग्य का साथ मिलने वाले हैं, और इस राशी के जातक के लिए बता दे, कि यह वीडियो आपकी राशी आपकी कुंडली और आपके ग्रह गोचर पर आधारित है जो की आने वाले समय में आपका जीवन पूरी तरह से बदलने वाली है पूरी तरह से आपका भाग्य का साथ मिलने वाले हैं जी हां दोस्तों आपको हर एक सूचना आज हम बताएंगे सुनाएंगे और जो भी कहेंगे सत्य कहेंगे सत्य के सिवा दोस्तों दूसरे कुछ नहीं कहेंगे जी हां और आज के इस वीडियो में आज के इस राशी फल में दोस्तों बता दे कि मित्रों आखिरकार आपके प्या और आपको दिल में दोस्तों इतना कुछ जगेगा कि आपने भी कभी नहीं सोचे होंगे जी हाँ, दोस्तों आपका पूरा भाग्य का साथ मिलेगा, पूरा भाग्य का हाथ मिलेगा और जीवन आपकी खुशियों से दोस्तों बढ़ना चालू हो जाएगा जी हाँ, और आज क की इस विडियो के माध्यम से आज के इस लव, राशिफल के माध्यम से दोस्तों बताएंगे उस मंत्र के बारे में, उस वशीकरण के बारे में, और कैसे आप सभी के दिल में आएगा वो भी बताने वाली हैं, कहते हैं, शरीर के लिए. सबसे अच्छा इलाज है कि शांती दिमाग और दिमाग के लिए सबसे अच्छा इलाज है बात पे बात दिल पर नहीं लेना चाहिए और बात दिल से लोगे तो दोस्तों आप सभी को प्रॉब्लम होगा आप सभी को दिक्कत होगा जी हां दोस्तों और आप सभी को बता दे कि जिंदगी की रेस में जो लोग आपको तोड़ कर नहीं हरा पाते वहीं आपको तोड़ कर हरान की कोशिश करते हैं वहीं आपको बहुत ज्यादा दोस्तों एक से एक बढ़कर जिंदगी में परेशानिया आपको पहुंचाने का तकलीफ करते हैं जी हां दोस्तों और आपको सारी चीजें आज हम बताएंगे सुनाएंगे और जो भी कहेंगे सत्य कहेंगे सत्य के सिवा दो इंद्धम से फुर्सत नहीं और अमीर से जरूरत नहीं इसी कारण से लोग दोस्तों पीछे रह जाते हैं इसी कारण से बहुत ही ज्यादा हार मान लेते हैं और आपको हम बताने वाले हैं आज का दोस्तों दैनिक राशिफल के बारे में आपके लव राशिफल के बारे में जी हां दोस्तों और आपको जो भी कहेंगे सत्य कहेंगे सत्य के सिवा दोस्तों जूट नहीं कहेंगे जी हां मित्रों आप सभी को आपकी राशी के लिए आपकी कुंदली के लिए और आपक पराओं पर मित्रों आप पूरे जोर देंगे सभी मामले में आज आपको तेजी बनाए रखनी होगी आपके व्यवहार को लेकर लोग यदी आपसे खुश रहेंगे आपकी समर्शक्ती को आज बल मिलेगी और आज अपने खर्चों को देखते हुए एक बजट बना कर तो आपके लिए भैतर रहेगा आपकी रचनात्मक कार्य के प्रती रोच जागरित होगी और आप जीवन साथी की कोई सरप्राइज दे सकते हैं जीवन साथी को कोई अच्छी खुश खबरी दे सकते हैं और जीवन में आपको एक से बढ़कर बदलाव हो सकता है जी हाँ दोस्तों एक सब बढ़कर आपके जीवन बदल सकता है इस राशी के जातक के लिए बता दे और सुना दे कि किसी भी व्यक्ति को अपने प्यार में पागल करने के लिए आज हम आपको प्रेमी प्रेमिका को अपने प्यार में पागल करने के सरल उपाए बताएंगे हमारे बहुत से पाठक हमसे प्यार में पागल करने का वशीकरन पूछते हैं, बहुत सारे मित्रों ने पूछते हैं, जिससे लड़कियों को प्यार में पूरी तरह से तडपाओं कैसे करें, आज आप दोस्तों बताने वाले हैं, इस वीडियो में और सुनाने वाले हैं, जो क कि आने वाले जीवन में आपका पूरा जीवन ही बदल जाएगा किसी भी व्यक। ती को अपने प्यार में पागल करने के उपाय आज हम आपको किसी को अपने प्यार में पागल करने के उपाय बता रहे हैं। इन उपाई को अपनाने से आप बेहत ही आसानी से किसी भी महिला या पुरुषों को अपनी प्यार में पागल कर सकते हैं। किसी को प्यार में पागल करने के इस उपाय के लिए आपको नी दोस्तों निम्न सामागरी की जरूरत पड़ेगी जो की क्याक सम्मान लगेगा वो भी दोस्तों आप देख लो नीम्बू साबुत लाल मिर्च मुंबत्ती अपने प्रेमिका का चित्र एक काला कपड़ा एक सफ मंत्र नीम्बू पर उस व्यक्ति का नाम लिख दीजिए आप जिससे प्यार में पागल करना चाहते हैं यह नाम आपको लाल कलम से ही लिखना है आप दोनों मुंबत्ती को भी अपने सामने जला ले और अपने सक्षम प्रेमि प्रेमिका का चित्र भी रख ले अब नीचे दोस्तों दिये गए एक मंत्र आप सभी को बताता हूं जो की 121 बार आप सभी को पढ़ना है मंत्र है ओम नमा कैलाश परवत पर गोरा देह जे मन माने चाहते आवेई मेरी शक्ती गुरु गोरक नात की शक्ती पूर्व मंत्र ईश्वर वाचा इस मंत्र को दोस्तों आपने भाग्य ही बदल जाएगा एक और मंत्र है ओम काम दे विच्रती अती प्रिय धिमी ही तंत्र आनन्स्वा इस मंत्र को दोस्तों आप 108 बार पढ़िए आप सभी का मित्रों पूरा जीवन ही बदल जाएगा पूरा भाग्य ही बदल जाएगा और आपको जरूर मित्रों प्या प्यार में एक अलग नाम मिलेगा और आपको कभी भी किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आपने अपने जीवनकाल में सुख का कोई फलक तक नहीं देखा दोस्तों जो पैसा कमाते हैं इधर से आ हैं और उधर चला जाता है तो थोड़ी बहुत आप मदद कर दो तुझ से ज्यादा लंबे समय तक संभाल नहीं पाते हैं किसी ना किसी बहाने या कारण से बचाती आपकी समाप्त हो जाती है दोस्तों अभी तक आपके जीवन में एक परेशानी खत्म नहीं होती थी तू तो कोई नई परेशानी खड़ी हो जाती थी अभी तक आपके जीवनकाल में कई समस्याएं आपको खीरे बैठी थी अपने जीवनकाल मे आप कभी दिल से खुशी नहीं हुपाए हैं साथ ही लोग भी आपको परेशान करते रहते हैं आपकी भावनाओं की कोई कदर नहीं करता है जो बात आप कहना चाते हैं लोग उसकी खिली उड़ा देते हैं दोस्तों आपके जीवन काल में बहुत सारे ऐसे देना ही हैं जिनमें आप अपने आसूं को लेकर बैठे हैं फिर भी आप अपने दिल का हाल नहीं बता पाए हैं दोस्तों हम आपको बता दे कि आज की इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखें यह वीडियो आपके जीवन काल की एक एक परेशानी को जड़ से खत्म ना कर दे तो फिर कहना दोस्तों आपके इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखें यह वीडियो आपके जीवनकाल की एक एक परेशानी को जड़ से खत्म ना कर दे तो फिर कहना दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको जो जानकारी देने वाले हैं तो समाधान बताने वाले हैं। दोस्तों आप उन्हें बिल्कुल ही ध्यान से सुने इसलिए आज की इस वीडियो को पूरा देखे भूल कर भी ना करें। यह आपके जीवनकाल में जो परेशानिया कई वर्षों से चली आ रही हैं। उन सभी परेशानियों का समाधान हम आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। और दोस्त आपकी परेशानी 100% समाप्त हो जाएगी जड़ से खत्म हो जाएगी इस बात का हम आपसे दावा करते हैं। तो आएं दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। येकिन उससे पहले माम दुर्गे के सच्चे भक्त कमेंट में पूरे भक्ती भाव से माता को याद करते हुए जै मान दुर्गे अवश्य लिखें, दोस्तों याद रखें। जिनके साथ है मा दुर्गा उनका कोई बाल भी बाका नहीं कर सकता है, तो आये दोस्तों बात तो दोस्तों। हम आपको बता दे कि दुश्मन आपको कभी भी कुछ नहीं देख सकते हैं। और दोस्तों एक चीज आपने नोटिस जरूर की होगी कि जब कभी भी आप सफल होते हैं, आप प्रसन होते हैं, जब भी आपको कोई चीज आपकी महनत से मिलती है, तो यह दुश्मन आपके खिलाफ कुछ ना कुछ इस शड्यंत्र अवश्य रखते रहते हैं, जिससे आपके अच्छे दिन आपसे छीन जाते हैं, लेकिन दोस्तों यह तो बात है, दुश्मनों की जो बाहर की है, लेकिन उन दुश्मनों का क्या है, जो आपके अपने हैं, आपके घर में बैठे हैं, आपके नस्दीक बैठे हैं, जो आपको चैन से जीने नहीं देना चाते हैं, जी ह खिलाफ शड्यंत्र रचते रहते हैं, लेकिन बाहर ऐसा दिखावा करते हैं, जैसे की भी आपके बहुत ही खास है, बहुत ही सगे हैं, लेकिन अंदर ही अंदर आपके लिए मन में विश्व खोल कर बैठे हुए हैं, दोस्तों हम आपको बता दे कि ऐसे दुश्मन बहुत संतोशी प्रवृत्ति के इंसान है, यदि, आपको अपने जीवन में कुछ बड़ा नहीं छोटा मोटा ही मिल गया, तब भी आपने जैसे तैसे अपना गुजारा कर लिया, अपना काम चला लिया है, किसी के सामने आपने अपना रोना कभी नहीं रोया है, लेकिन आप दू ऐसा आप दिल से बहुत बड़ी ही प्रेमी स्वभाव के इंसान है, वैसे आपको कभी इज़त और सम्मान मिल नहीं, पाया लोग दिखावे के तौर पर आपको बाहर-बाहर से तो सम्मान देते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर के लिए कितना पाल कर बैठे हैं, जी जी हाँ, दोस्तों आपकी कभी कदर भूल नहीं पाई है, और आश्चर्य की बात यह है कि चीन के लिए आपने अपना सब कुछ न्योचावर किया, अपने पास कुछ भी नहीं रखा यहां तक कि आप हमेशा उनकी भलाई के बारे में सोचते रहे लेकिन उन लोगों ने कभी भी आपकी भावनाओं की कदर नहीं की लेकिन दोस्तों हम आपको बता दे कि हर इंसान की शक्ती की एक सीमा होती है, फिर भी हम आपकी राशी वाले जातकों की सहन शक्ती अपार होती है, आप कितना ही परेशान हो जाए उतनी ही तकलीफ हो में गिर जाए फिर भी आप दूसरो के सामने गिड़गिड़ा नहीं हैं अपनी होसले कभी कमजोर होने नहीं देते यहीं तो आपकी राश्य की बहुत बड़ी खूबी है आपकी यहीं खूबी आपको एक दिन बहुत काम्याब बनाती है दोस्तों आप मन ही मन अपना कुछ करने का अपना कारोबार करने का आत्म इसी की वज़ा से आप कई ऐसे कार्य करते भी रहते जिन में आपको परेशानिया भी हासल होती है। लेकिन बहुत जल्द आपको बहुत बड़ी काम्याबी है अभी हासल होने जा रही है। जी हाँ, दोस्तों दोस्तों आपकी राशी के जातकों की एक बहुत बड़ी खूबी यह है, कि आप लोग किसी के सामने गिडगडाना नहीं, दूसरों के सामने भीख मांगना और खिड़की डालना आपको बिलकुल भी पसंद नहीं है, चाहे इसके बदले में आपको कितनी ह इसके चाहने परिशानियों का सामना क्यों ना करना पड़े आप अभी सब सही, लीथी लेकिन अपनी आत्म सम्मान के साथ आप कभी भी समझोता नहीं करते हैं, दोस्तों, आपकी राशी के जातक जिस बात को अपने मन में ठान लेते हैं, उस बात को पूरा करके ही मानते है आपकी राशी के जातक कुछ जिद्धी स्वभाव के होते हैं और इसी जिसके चलते एक ना एक दिन बड़े लक्ष भी हासल कर ही लेते हैं आत्मनिर्भर बन जाते हैं और दूसरों की दयापर नहीं पड़ते और दोस्त ही हाल आपका तब होता है जब आप किसी के साथ प्रेम में होते हैं जब आप किसी से प्यार करते हैं तो आप बड़े ही सचे दिल के साथ उनसे जुड़ जाते हैं उनकी छोटी से छोटी बात भी आपको बहुत महत्व रखती हैं आप हर वक्त उनके ख्यालों में खोए रहते हैं उनकी छोटी से छोटी बात छोटी से छोटी खुशी को आप पूरा करना चाहते हैं सच्चे दिल से आप प्रेम करते हैं लेकिन दोस्तों फाइदा क्या है आप अपने दिल की हर बात अपने सामने वाले को खुल कर बताते हैं हर एक बात उसे अपने सचे दिल से बताते हैं, लेकिन सामने वाला आपकी भावनाओं की कोई कदर नहीं करता आपकी हर एक बात को ठुकरा देता आपकी भावनाएं उसके लिए कोई माइने नहीं रखती हैं, तो दोस्तों ऐसे में फिर आपकी भावनाओं को ठेस पहुचती आपको कश्ट मिलता है बडा ही। असानिय है बहुत ही तकलीफ दी है। जी हां दोस्तों लेकिन आप यहाँ सब भी सहलेते। हैं दोस्तों आपकी राशी की खूबी यही है कि आप लोग सभी कश्ट हंसते हुए सहलेते हैं। आपकी सहन शीलता अपार होती है। अपना भला बात में सोचते हैं और आपके मन में एक विशेश बात ही चलती रहती है जब भी आप अपने भले के बारे में सोचते हैं तो आपको लगता है कि आप स्वार्थी हो रहे हैं लेकिन यह सही नहीं है इस संसार में हमें अपने बारे में अपने भले के बारे में सोच का पूरा अधिकार है दोस्तों आपके सामने यदि कोई बहुत परेशान है बिचारे की हालत खराब है तो आप हर हाल में उसकी मदद करेंगे आप बिल्कुल भी पीछे नहीं हटेंगे फिर आप अपने बारे में बिल्कुल ख्याल भी नहीं करेंगे अपना सब कुछ देखक अगर भी उसे खुश करने की उसके जीवन में खुश लाने की पूरी कोशिश करेंगे आपकी दयालोता का बहुत बड़ा प्रमान है और हम आपसे दावे के साथ कहते हैं दोस्तों की एक बार अपने मन में विचार करके देखिए आपने कई बार दूसरों की मदद उस हाल म की है जब आप बिल्कुल भी मदद करने की स्थिती में नहीं थे और उसके बाद फिर आप खुद बहुत परेशान हुए लेकिन फिर भी आपने दूसरों की मदद करने में पीछे नहीं हटे छोटे दोस्तों यह सब अच्छी बात है हम कह रहे हैं कि आप ऐसा करें कोई समस जाते हैं दूसरों को आगे बढ़ा देते हैं इस चक्कर में आप कई चीजों से दूरी बना लेते हैं या यू कहेंगी सफलता से और पीछे छूट जाते हैं दोस्तों इन सब बातों में एक और बात बहुत खतरनाग है कि आपके भोलेपन का कई साथी लोग लाप भी ले जी हाँ दोस्तों आपने यह महसूस किया होगा कि कई बार लोग बड़े ही चालाकी के साथ में बदमाशी के साथ आपकी भावनाओं का लाब ले लेते हैं और बाद में आप ठगा हुआ सा महसूस करते हैं तो अब आपको हम बताएं कि आपको सतर्क रहने की आवशक्ता यदि आपने अब सतर्कता नहीं अपनाई अब आप अपने जीवन में बहुत बड़े गंडे में गिरने जा रहे हैं जी हाँ दोस्तों अब आपको अपना भोलापन त्यागना होगा दुनिया इतनी सीधी सच्ची नहीं है जितनी आप इसे मान कर चलते हैं जी हाँ दोस्तों अब आपको थोड़ा सा सक्त रवया अपनाना ही पड़ेगा दोस्तों अब आपके मन में एक संकल्प करना है यह बापतला यूज नहीं होने देंगे अब आप दूसरों को किसी भी हाल में अपना यूज नहीं करने देंगे और दोस्तों हम आप से कहते हैं कि आप सचे दिल से अपने हृदय पर हात रख कर बताएं हम जो बाते आपको बता रही हैं क्या यहाँ बाते आपके साथ नहीं हो रही हैं यदि हो रही है तो आप कमेंट करके अवश्य बताना हमें आपके जवाब का इंतजार रहेगा तो उस तो तू दोस्तों अब हम करके दिखाना है जो उन्होंने सपने में भी नहीं सोचा था मैं दोस्त उम्रिया किंग जानिये की अब आपका अच्छा समय आ चुका है अब आपकी ग्रहों की चाल बहुत सुन्दर हो चुकी है और आपके अनुकूर हो चुकी है जी हां दोस्तों हैं लेकिन इसके लिए आवधान रहने की आवशक्ता है वरना हर बार की तरह आप फिर से वही गलती तो हर आएंगे और आप सफलता हासिल करने से फिर से छूट जाएंगे क्या कोई छोटी मोटी सफलता हासिल करने के बाद फिर से और सफलता की और कदम बढ़ा देंगे यहां दोस्तो दोस्तो आप का दिल बहुत बड़ा है हम जानते हैं यहां, बात तो जवाब काम्याब होना शुरू होंगे आपके जीवन में, खुशाली आएंगे दुकान से फिर से जुडने का प्रयास करेंगे जिन्होंने आपको धोका दिया है, जिनोंने आपकी कदर नहीं कि आपका समान नहीं क्या आपकी इज़त नहीं क्या ऐसे लोग भी आपसे फिर से जुड़ने का प्रयास करेंगे आपसे माफी मांग लेंगे आपसे प्रेम पूर्ण बरताव करेंगे लेकिन वह सब नकली होगा आपको याद रखना होगा आपको उन्हें किसी भी हालत में माफ नहीं करना है वरना फिर से मुसीबत में फंसी के तो दोस्तों अब आपको बता देते हैं कि अब आपका मान समान कब वापस आएगा अब आपकी सफलता फिर से कैसे आपको प्राप् द्रिश्टी है, पूरी कृपा है, क्योंकि क्या आप जानते हैं? कि ग्रहों की चाल के मjutबिक शनी, देव अभिव्यक्ती अवस्था में है, इस वज़ह से आपके उपर शनी की कृपा बनी हुई है, शनी आपके उपर पूरी कृपा द्रिश्टी बनाए हुए है, इस समय जाय के देवता है। यदि आपने एक गलत ही भूल से भी कर दी तो शनी उसकी सजा आपको अवश्य देंगे आपको माफी नहीं मिलेगी तो आपको फोन से भी नहीं करनी है कुछ बाते जो हम आपको बता रहे हैं। जिन लोगों ने आपके साथ बुराया की है उन्हें एक एक करके शनी देव स्वयम दंड देंगे भी अपने कर्मों का फल खुद ही भागेंगे दोस्तों याद रखना है कि आपको बदले में कुछ नहीं करना है आपको किसी के खिलाफ अपने मन में कोई गलत विचार भी नह आपकी अच्छाई आपकी सफलता की सीडियां बनी जी हां दोस्तों जिस पर शनी देव कृपा कर यदी मन से सच्चा और अच्छा इंसान है तो शनी देव खुलकर उस पर कृपा बरसाते हैं जी हां दोस्तों हर एक सफलता दिलाते हैं आपकी हर छोटी से छोटी का बड़ा से बड़ा लाब आपको मिलता है जी हां दोस्तों लेकिन आपको बदले में कुछ ऐसी बाते हैं उनका विशेश ख्याल रखना होगा अपने कर्म और वचन जितना हो सके उतना साफ रखें अच्छे रखें इस अवस्था में आपको किसी के लिए भी मन में द्रिष्टी बना देंगे इसके बाद आपको हमारे द्वारा बताई गई सावधानियों का विशेश ख्याल रखना है फिर आप देखेंगे कि आपके जीवन में एक नए चरण की शुरुआत होगी उसके बाद आने वाले कुछ महीनों तक शनिदेव की कृपा आपके उप पर लगातार बनी रहेगी फिर आप जो चाहें बात करें आपको भरपूर सफलताएं प्राप्त होंगे लेकिन आपको बहुत सावधानी रखनी होंगी दोस्तों आपको याद रखना है कि आपको किसी भी प्रकार का व्यसन नहीं पालना है जैसे आप कोई भी गलत काम ना क किसी को बुरा भला ना शराब जए ऐसी हरकतों में शामिल ना हो गलत लोगों की संगत ना करें, किसी को बुरी द्रिष्टी से ना देखें, गलत नजर से किसी को भी ना देखें, जी हां दोस्तों अपने मन में आने वाली, हर एक भावना को क्या करें, जितना हो सके उतना संयम के साथ साफ सुत्रा जीवन जी है, तो शनीदेव आपकी उन्हे कर्मों की जो आप अब तक करते चले आ रहे हैं, उनका ही कई गुना परिणाम आपको दिल पाएंगे, जी हां दोस्तों अब आपका समय आ चुका है, अब हर एक दुख का हिसाब समय स्वया आपको देखा आपकी भावनाओं की कदर भी होगी, आपको मान सम्मान भी प्राप्त होगा, हम आपको बता दें कि कोई मा या ना माने लेकिन सनी देवल आपके उपर बहुत बड़ी कृपा द्रिष्टी फंसाने जा, रहे हैं, कई सालों के बाद आपकी कुंडली में इतना बड़ा राज योग बना है, जो आपको रंग से राजा बनाने जा रहा है, अब आपका मान सम्मान पढ़ने वाला है समाज में, आपकी इस्जत आपके पद पढ़ने जा रहा है, अब आप दिन दूनी रात चो तरक्की करेंगे, दोस्त अलू है दिलाओं शनिवार तक आपको यह गड़िया करनी है आया दान अवश्य करें ओम सम्शनिष्चराय नमा इस मंत्र का जाप अवश्य करें शनिवार के दिन ही आपको यह करना है और हो सके तो अपने घर के पूजा घर में सरसो के तेल का एक दीपक शनिदेव के नाम से चलाना शुरू कर दे फिर आप देखें कि आपके जीवन में बड़े-बड़े चमतकार घटित होने लगेंगे फिर आप देखेंगे दोस्तों के आपके काम धंधे रोजगार में दिन दूनी रात चोगनी तरक्की होगी नौकर रही है उन्हें अच्छी अच्छी जगों से नौकरी के ऊपर आने लगेंगे लेकिन दोस्तों याद रखना है कि आपको अपना कर्म से सचे मन के साथ करना है आपको कम करने में बिलकुर आलस नहीं दिखाना है अगर मैं आपको अपनी सचे मन से करेंगे तो आपको विशे सफलताएं बहुत जल्दी जल्दी प्राप्त होंगी आपके मार्ख में, कई सफलता के मौके अब आपका इंतजार कर रहे हैं। कदले में आप किसी महिला का भूल कर भी अपमानना करें और पैसे रुपए से जुड़े फैसले बड़ी ही सोच समझ कर ले किसी बड़ी निवेश में जाने से। इस समय में आपके आए के नए स्रोथ खुलेंगे ऐसे ऐसे नाइस जोग बने इनके बारे में आप हैं। सपने में भी कभी सोचा नहीं होगा आपकी आए के नए स्रोथ शुरू हो जाएंगे आपको बस सचे मन से महनत करते रहना हैं। प्रयास करने में पीछे नहीं हटना है दोस्तों इस समय आपकी यदि कोई कार्य रुके पड़े थे तो अब उनमें गती आ जाएगी और जल्द से जल्द ही कार्य संपूर्ण हो जाएंगे समाप्त हो जाएंगे प्रेमियों के लिए समय बहुत अच्छा। रहने वाला है तो उस तो यदि आपके प्रेम में किसी प्रकार की रुकावटे आ रही थी तो अब आपका प्रेम सफल हो जाएगा आपके प्रेम में जो रुकावट एक ही वे दूर हो जाएंगे और आपके प्रेम को उसकी मंदिर प्राप्त हो जाएगी दामपत्य जीवन में भी यदि कोई परेशानी थी किसी प्रकार की चीज और खीचतान चल रही थी तो धीरे धीरे यह समाप्त होने लगेंगे और दामपत्य जीवन बहुत ही सुन्दर फिर भी दोस्तों हम आपको यह सलाह देंगे कि आपको अपने जीवन साथी के मन की बातों को भावनाओं क ध्यान में रखते हुए ऐसे बरताफ करना होगा नहीं तो आप फिर से परेशान किये जाएंगे और जीवन का असली सुख यानी दामपत्य सुख से वंचित रह जाएंगे दोस्तों अब शनिवार के दिन आटा और शक्कर मिलाकर काली चीटियों को अवश्य खिलाएं इसी के साथ ही दोस्तों शनिवार के दिन काला तिल काला कपड़ा कंबल और लोहे के बरतन आप गरीबों में दान अवश्य करें दोस्तों साथ ही साथ शनिवार के दिन बंदरों को और चने अवश्य खिलाएं हनुमान चालीसा का पाठ भी अवश्य करें दोस्तों आपको हनुम चालीसा का पाठ नित्य करना चाहिए क्योंकि जो लोग हनुमान जी की पूजा आराधना करते हैं उन्हें शनी के किसी भी प्रकार के दोश नहीं लगते हैं और ना केवल शनी केबल के अन्य कई गाव के दोस्त की उन्हें परेशान नहीं करते जैसे मंगल तो शुक जरूरत मंदों की मदद करने वालों पर शनी देव की विशेश क्रिपा रहती है अगर आप भी शनी देव की क्रिपा चाहते हैं तो आपको भी दान पुन्य करते रहना चाहिए शनी देव की क्रिपा के पात्र बनने के लिए जरूरत मंदों को काले चने काले तिल उड़त और सब अच्छे कपड़े सच्चे मन से दान करते रहना चाहिए। शनिवार को किसी काले कुत्ते काली गाय को रोटी और काली चिडिया को दाना खिलाए। इससे शनी ग्रह कीत। रूर द्रिष्टी दूर होती है और बिगड़े काम बनते हैं। शनिवार को चीटियों को आटा या मचलियों को दाना खिलाने से नौकरी में तरक्की मिलती है। शनिवार के दिन शनी से संबंदित चीजे खरीदने से बचना चाहिए। शनिवार के दिन लोहे का कोई सामान नहीं खरीदना चाहिए। शनिवार के दिन शनिदेव को सरसों का तेल चढ़ाने की परंपरा है। शनिवार के दिन उड़त की दाल का दान करना उतम होता है, लेकिन इस दिन इसे खरीदना शुब माना जाता है, शनिवार के दिन पोईला खरीदना भी, अच्छा नहीं माना जाता है, शनिवार इस दिन धन उधार देने से भी बचना चाहिए नहीं, तो आपको नुकसान, प्रकोग में से किसी का भी मान करने से शनिदेव देव की क्रूर दृष्टी का सामना करना पड़ता है अगर आपने किसी व्यक्ति से आपने पैसे उधार लिये हैं और उसे जान बूज कर वापस नहीं कर रही हैं तो आपको शनी का प्रकोग जहलना पड़ सकता है न्याय के देवता कभी जाने वाले शनी देव सूरत से काले हैं और जोतिश के अनुसार उन्हें काला पूरा नीला जैसे डार्क रंग बहुत पसंद है शनी देव की कृपा प्राप करने के लिए जांच को शनिवार के दिन डार्क रंग के कपड़े पहनने चाहिए दोस्तों अगर म पसंद आई हो तो कमेंट में राधे राधे अवश्य लिखें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें तो दोस्तों जीवन में आप ऐसे ही नाम कमाएं तरक्की करें आगे बने ये मेरी आशिरवाद है कामना है दोस्तों आपको एक से एक बढ़कर शुब जानकारियां दोस्तों मिलेगा और आप खूब आगे भी बढ़ोगे जी हां दोस्तों आप स्वस्त रहे मस्त रहे तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार करें धन्यवाद मित्रों हर हर महादेव